कई लोग करते हैं गुरुजी क्या आप दूद चड़ाना जरूरी है संकर पर कई लोग करते हैं गुरुजी क्या दई चड़ाना जरूरी है संकर पर शह चड़ाना जरूरी है घर चड़ाना जरूरी है शकर चड़ाना जरूरी है शिव महापुरान की कथा कहती है पाथ चीजे शंकर भगवान पर चड़ती है दूद अर्थाथ घर में लच्छमी की ब्रधी करता है इसलिए चड़ाया है दही शंकर भगवान पर इसलिए चड़ाते हैं क्योंकि यह परिवार को जोड़ता है जिसके परिवार में कलेश जादा होता है जिसके परिवार का परिवार में आपस में तकरार जादा होता है उसको दही जोड़ता है शहाद घर में चिड़चिड प्रवत्ती को समाप्त करता है घी रोग को समाप्त करता है शकर मिष्ठान घर में यदी लच्मी आकर जा रही हो तो मिश्ठान समर्पित किया जाता इसलिए पंचामर्तिस्नान का भाव शुमापुरान करते हैं पंचामर्तिस्नान का भगवान इसलिए पाचीजे शंकर को समर्पित हैं दोध, दही, गरत, शहद, शकर, अर्धात, मिश्ठान अब लोग सकर पीस का रविशे करते हैं परन्तों मिष्ठान अर्थार गाय के दूद से निर्मित कोई मिठाई और उस मिठाई से भधवान संकर का विशेख अब लोग भले सकर रखने लगे संकर जी का विशेख में पर यहां यहां सकर नहीं लिखा है हमारे यहां सहच भासा में करते है तो उसको खांड और थात मिठा शूह महापुरान की कथा करती है दरपन इतना बड़ा ले लो बंदर वाला अगर दरपन वाली नहीं तो इतना बड़ा दरपन लो हनमान जी के मंदर में जाकर क्योंकि हनमान संकर का ही उतार हनमान जी के मंदर में जाकर हनमान जी के उल्टे पाउं का थोड़ा सा सिंदू चरण का थोड़ा सा सिंदू एक कागज में लेकर आ जाई और हनमान जी के छोटे भाई अनमान जी छे भाई हैं उसमें गती मान अनमान जी के छोटे भाई गती मान का नाम लो और गती मान का नाम लेकर उस दरपन पर सिंदूर से त्रिशूल बना दो सिंदूर से त्रिशूल बना कर उस दरपन को घर के बाहर दरपन का मुख बाहर की ओर ऐसे बाहर की और मुख करकर दर्पन को घर के बाहर या दर्वाजे पर, बिल्डिंग पर, उपर जाली में, फ्रंट में कहीं पर उसको लगा देता है। नहीं हो कम, तो ठंडा कर देना, क्या जा रहा है। पराण की कथा कती है, शंकर को जितना जल प्रिय नहीं, शंकर को जितना बेल प्रिय नहीं, शंकर को जितना शमी प्रिय नहीं, शंकर को जितना दूद दही प्रिय नहीं, शंकर को अगर कुछ प्रिय है तो सत्य प्रिय है, सत्यम शिवम सुन्दर। इसलिए हमारे याँ शाश्त्र कता है ब्रह्मा जी केथी के फूल को लेकर आए उसने जुड़ बोला ब्रह्मा जी गाय को लेकर आए शंकर भगवान के सम्मुक में जुड़ बोला ब्रह्मा स्वयम जुड़ बोले तो सिर्कटा कर्मनाशन नदी प्रकट हुई और शिव महापुरान की कता कती है संकर को सत्यप्री है अगर जूड बोला है इसलिए शिव महापुरान का इसपश्टी करन किया जाए बंडन किया जाए तो पहले के समय में आदालत नहीं होती थी पहले के समय में पंचायत नहीं हो सकती थी पहले के समय में कोई निर्णायक मंडल नहीं होता था पहले के समय में केवल एक निर्णाय होता था गाओं के लोग ले जाकर संकर के मंदर में खड़ा कर देते थे और कहते थे उठा गंगा जली और कहते तुन्हें ऐसा नहीं कि गंगा जली उठा कर कहते कि तुने ऐसा नहीं करा क्यों गंगाजली उड़वाते थे क्योंकि लोगों ने शिव महापुरान सुन रखी थी शिव महापुरान में शिरिवेद व्यासजी बंडन करते हैं कि संकर के मंदिर में संकर के ओतले पर संकर के मंदिर के अंदर शिव की चोखट पर शंकर के अनमोधन में शिव महापुरान के अंतरगत शंकर के अनमोधन में शिव मंदर में शिव चोखट पर अगर कोई भूल से भी जूट बोल देता है तो उसकी जिंदगी नरक जेसी निकलती है महाराज इसलिए कहते तो उठा गंगा जली और कहदे तुने ऐसा में बोल दे आपके भी जीवन में अगर किसी को कश्ट है फिर निवेदन करूँगा मंदर में अगर बत्ती भले मत लगाओ मंदर में भीप भले मत जलाओ मंदर में पेड़ा भले मत चड़ाओ अगर आपके महले में आपके पडोस में आपके परिवार में आपके नजदियक में अगर कोई दुखी है तश्ट में है उसको यदि प्रेम उसकी बानी भी बोल ली है एक रोटी भी प्रेम की खिला दी किसी के चेहरे पर इसमाईल ला दी तो मंदिर में दिया जलाने के बराबर है साथ मंदिर में दीप जलाने के लिए बेल पत्र भगवान मता पारवती के अश्रू से है रुद्राच भगवान शंकर के अश्रू से है शमी पत्र, उमा और महिश्वर भगवान शंकर के विग्रह के सुक से जो जल प्रगट हुआ है उस जल से शमी की उत्पत्ती है महाराद दोनों के मिलने से जैसे एक मुखी से लेकर चुधा मुखी तक रुद्राक्ष होते हैं आपको पहले भी कथा में कहा एक मुखी से लेकर चुदा मुखी तक रुद्राक्ष होते हैं सभी रुद्राक्ष का अपना अपना एक मंत्र होता है अपनी एक साधना होती है जिसके अनुसार रुद्राक्ष काम करता है एक मुखी रुद्राक्ष लच्णी की व्रधी के लिए होता है कभी मोका मिले तो एक मुखी रुद्राक्च का दरशन करना पर एक मुखी रुद्राक्च जितना छोटे से छोटा होता है जितना छोटे से छोटा होता है उतना सुक दे एक मुखी रुद्राक्च लच्छनी की व्रती के लिए होता है कारे सिध्धी के लिए होता है कोई धिकारी से भीकारी गरीबने से गरीबड़ा भी अगर धानन कर ले उसके घर में एक मुखी रुद्राक्ष कर प्रविश कर जाए तो सुक्का नुभव करा देता है संपदा का नुभव कराता है सरसुती का भाव प्रगट करता है बेभाव का भाव देता है एक मुखी रुद्राक्ष का मंत्र है ओम हीम नमा ओम हीम नमा ये लच्छमी के लिए होता है मारा दो मुखी रुद्राक्ष बांधा को हरता है कोई तकलीप हा रही है कोई प्रसास्निक कारे है कोई काम नहीं हो रहा फाइल आगे नहीं बढ़ रही बहुत थखलिफ आ रहे है तो दो मुखी रुद्राक्ष जो व्यप्टि धारन करता है उसका कारे सफल होता है दो मुखी रुद्राक्ष का मंत्र है ॐन महा दो मुखी रुद्राक्ष का श्यू महापुराण में जो मंत्र दिया है ओम नमहा विदेश्वर सहीता के अंतरगत श्यू महापुराण में रुद्राक्ष के 14 मुखी रुद्राक्ष के मंत्र दिये हूँ आप शुमाहपुराण नहीं पढ़ सकते तो मंतर लिखे लें दो मुखी रुद्राक्ष का मंतर ओम नमहा तीन मुखी रुद्राक्ष विद्या प्राप्ति के लिए होता है केसा भी अनपड से अनपड व्यक्ति हो जिसको विद्या में रुची ना हो पढ़ ही नहीं पा रहा हो चित्वर्ति ही ना लग रही हो मन ही ना लग रहा हो परसेंट कम से कम होते जा रहे हो तीन मुखी रुद्राक्ष उस बच्चे के गले में लाल धागे में डाल दीजिए नहीं डाल सकते तो बच्चे के कमरे में जहां वो पड़ता है विध्याद्यान करता है उसके कमरे में लगा दीजिए तीन मुखी रुद्राक्षि का मंत्र है ओम क्ली